दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन को कैसे अपडेट कर सकते हैं। आपके भी मोबाइल के अंदर कई सारी एप्लीकेशन का अपडेट आया होगा और आप अपडेट करना नहीं जानते हैं कि कैसे अपने मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन को अपडेट करते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे मोबाइल के अंदर जो एप्लीकेशन होती है इसे अपडेट करना क्यों ज़रूरी होता है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन को कैसे अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों समय समय पर हमारे मोबाइल की एप्लीकेशन के अंदर कभी-कभी कुछ दिक्कतें वगैरह आती है या फिर नया अपडेट आता है, इस वजह से हमें अपने मोबाइल फ़ोन की एप्लीकेशन को अपडेट करने की ज़रूरत पड़ती है ताकि हमारे फ़ोन के अंदर ये सारी एप्लीकेशन बहुत ही ईजिली बिना किसी प्रॉब्लम के चल पाए। अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की सभी एप्लीकेशन को या फिर एक एप्लीकेशन को या एक दो एप्लीकेशन को कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इस प्रकार से जैसे दोस्तों आप प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो ऊपर राइट साइड में आपको आपकी प्रोफाइल पिक्चर देखने को मिल जाएगी। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पहले ही नंबर पे मैनेज ऐप्स एंड डिवाइस का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपडेट्स अवेलेबल करके आपको देखने को मिल जाएगा कि आपके मोबाइल के अंदर कितनी ऐप में अपडेट आया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन के अंदर ग्यारह एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। यहाँ पर नीचे आपको सी डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है तो आपको पता चल जाएगा कि आपके मोबाइल के अंदर किस किस एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं ऊपर दोस्तों अपडेट ऑल के ऊपर क्लिक करके आप सभी एप्लीकेशन को एक बार में ही अपडेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि किसी एक एप्लीकेशन को अपडेट करना, किसी दो एप्लीकेशन को अपडेट करना, तो वो भी आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे Instagram पर अपडेट आया हुआ है तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो Instagram जो है वो यहाँ पर अपडेट होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जीमेल्स के अंदर भी अपडेट आया हुआ है तो जीमेल के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जीमेल जो भी अपडेट होना शुरू हो, हो गया है। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने मोबाइल फ़ोन की सभी एप्लीकेशन को या किसी एक एप्लीकेशन को बहुत ही ईजिली अपडेट कर पाओगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आप सब कुछ जान गए होंगे कि मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन को कैसे अपडेट करते हैं। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियोस डेली इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ।